निर्गमन अध्या 21 फिर जो नियम तुझे उनको समझाना है वे यह है जब तुम कोई इबरिदास मोलो तब वह च्छ वर्ष तक सेवा करता रहे और सात्वे वर्ष स्वतन त्रहो कर सेंथमेंट चला जाए यदि वह अकेला आया हो तो अकेला ही चला जाए और यदि पत्नी स ही आया हो तो उसके साथ उसकी पत्नी भी चली जाए यदि उसके स्वामी ने उसको पत्नी दी हो और उससे उसके बेटे वा बेटिया उत्पन्न हुई हो तो उसकी पत्नी और बालक उस स्वामी के ही रहे और वह अकेला चला जाए परंतु यदि वह दास दुढ़ता से कहे क कि मैं अपने स्वामी और अपनी पत्नी और अपने बालकों से प्रेम रखता हूँ, इसलिए मैं स्वतंत्र होकर न चला जाओंगा, तो उसका स्वामी उसको परमिशर के पास ले चले, फिर उसको द्वार के किवाड वा बाजू के पास ले जाकर उसके कान में सुतारी से यदि उसका स्वामी उसको अपनी पत्नी बनाए और फिर उससे प्रसन्न न रहे, तो वह उसे दाम से चुड़ाई जाने दे, उसका विश्वास खात करने के बाद उसे उपरी लोग के हाथ पेचने का उसको अधिकार न होगा, और यदि उसने उसे अपने बेटे को ब्याह दिया हो, तो उसने उसे बेटी का सा व्यवार करे, चाहे वह दूसरी पत्नी कर ले तो भी वह उसका भोजन, वस्त्र और संगती न घटाए, और यदि वह इन तीन बातों में घटी करे, तो वह स्त्री सेंतमेंद बिना दाम चुकाए ही चली जाए, जो किसी मनुश को ऐसा म मारे की वह मर जाए, तो वह भी निश्च मार डाला जाए, यदि वह उसकी घात में न बैठा हो, और परमेश्वर की इच्छा की से वह उसके हाथ में पढ़ गया हो, तो ऐसे मारने वाले के भागने के निमित्त में एक जगह, एक स्थान ठेराऊंगा, जहां वह भाग परन्तु यदि कोई ढिटाई से किसी पर चड़ाई करके उसे चल से घात करे, तो उसको मार डालने के लिए मेरी वेदी के पास से भी अलग ले जारा, जो अपने पिता वा माता को मारे पिटे, वह निश्च मार डाला जाए, जो किसी मनुष्च को चुराए, चाहे उसे ले माता को श्राब दे, वह भी निश्च मार डाला जाए, यदि मनुष्च जगडते हो और एक दूसरे को पत्थर वा मुक्य से ऐसा मारे कि वह मरे नहीं परंतु बिच्छोने पर पड़ा रहे, तो जब तक वह उठकर लाठी के सहारे से बाहर चलने फिरने लगे, तब तक व मारने वाला निर्दोष्ठ हैरे, उस दशा में वह उसके पड़े रहने के समय की हानी को तो भर दे और उसको भला चंगा भी करा दे, यदि कोई अपने दास वा दासी को सोटे से ऐसा मारे कि वह उसके मारने से मर जाए, तब तो उसको निश्च दंड दिया जाए, परंतु यदि वह दो एक दिन जिवित रहे, तो उसके स्वामी को दंड न दिया जाए, क्योंकि वह दास उसका दहन है, यदि मनुष्च आपस में मार पिट करके किसी गर्भीनी स्थी को ऐसी चोट पहुँचाए, कि उसका गर्भ गिर जाए, परंतु और कुछ हानी न हो, तो मारन वाले से उतना दंड लिया जाए, जितना उस त्रीका पती पंच की समती से ठहराए, परंतु यदि उसको और कुछ हानी पहुचे, तो प्रान की संती प्रान का, और आख की संती आख का, और दात की संती दात का, और हात की संती हात का, और पाव की संती पाव का, और दाग की की संती दाख का और घाव की संती घाव का और मार की संती मार का दंड हो। जब कोई अपने दास वा दासी की आख पर ऐसा मारे की फुट जाए तो वह उसकी आख की संती उसे स्वतंतर करके जाने दे। और यदि वह अपने दास वा दासी को मार के उसका दात तोड़ डाले तो तो वह उसके दात की संती उसे स्वतंत्र करके जाने दे। यदि बैल किसी पुरुष वस्त्री को ऐसा सिंग मारे कि वह मर जाए तो वह बैल तो निश्च पत्त्र वह करके मार डाला जाए और उसका मास खाया न जाए। परंतु बैल का स्वामी निर्दोष्ट है रहे। परंतु यदि उस बैल की पढ़ले से सिंग मारने की बान पड़ी हो और उसके स्वामी ने जताय जाने पर भी उसको न बान रखा हो और वह किसी पुरुष वस्त्री को मार डाले तब तो वह बैल पत्त्रवाह किया जाए और उसका स्वामी भी मार डाला जाए। यदि उस पर चुडवती ठेराई जाए, तो प्रान चुड़ाने को जो कुछ उसके लिए ठेराई जाए, उसे उतना ही देना पड़ेगा। चाहे बैल ने किसी बेटे को, चाहे बेटी को मारा हो, तो भी इसी नियम के अनुसार उसके स्वामी के साथ व्यवार किया जाए। यदि बैल ने किसी दास वा दासी को सिंग मारा हो, तो बैल का स्वामी उस दास के स्वामी को तीस शेकेल रूपा दे और वह बैल पत्थरवाह किया जाए। यदि कोई मनुष्य गढधा खोल कर वा खोद कर उसको नढ़ापे और उसमें किसी का बैल वा गढधा गिर पड़े, तो जिसका वह गढधा हो वह उस अहानी को भर दे, वह पशु के स्वामी को उसका मोल दे और लोथ गढधे वाले के ही ठायरे। यदि किसी का बैल, किसी दूसरी के बैल को ऐसी चोट लगाए कि वह मर जाए, तो वे दोनों मनुष्य जीते बैल को बेच कर उसका मोल आपस में आधाधा बाट ले और लोथ को भी वैसा ही बाटे। यदि यह प्रगट हो कि उस बैल की पहले से सिंग मारने की बान पड़ी थी, पर उसके स्वामी ने उसे बाध नहीं रखा, तो निश्च यह बैल की संती बैल भर दे, पर लोथ उसी की ठैरे। यह बाट वेका जए नहीं आए बाटे।